आनंद साई दरबार का तेरहवां स्थापना दिवस समारोह पालकी यात्रा के साथ आरंभ। गाजे बाजे के साथ निकली पालकी यात्रा, बड़ी संख्या में शामिल हुए श्रद्धालु। राधा कृष्ण कॉलोनी स्थित आनंद साई दरबार का तेरहवां तीन दिवसीय स्थापना दिवस समारोह साईं बाबा की पालकी यात्रा के साथ चौबीस जून को शुरू हुआ। पालकी यात्रा से पूर्व पुजारी के द्वारा साईं बाबा की विधिवत पूजा अर्चना की गई। इसके बाद मंदिर परिसर से गाजे बाजे के साथ साईं बाबा की पालकी यात्रा शुरू हुई। यह पालकी यात्रा झंडा चौक, चट्टी बाजार, लोहार टोला, सुभाष चौक, मेन रोड होते हुए वापस मंदिर परिसर पहुंचकर संपन्न हुई। पालकी यात्रा के दौरान श्रद्धालु साईं बाबा के मधुर भजन गाते हुए बढ़ते चल रहे थे, जिससे शहर का वातावरण भक्तिमय हो गया। वहीं इस पालकी यात्रा का जगह जगह भव्य स्वागत भी किया गया। पालकी यात्रा के गुरुद्वारा साहिब पहुंचने पर गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की ओर से पालकी यात्रा में शामिल श्रद्धालुओं का शीतल पेयजल के साथ स्वागत किया गया। वहीं इस पालकी यात्रा में साईं बाबा का वेश धारण किए विमल शर्मा लोगों के आकर्षण का विशेष केंद्र बने रहे। आनंद साई दरबार के तेरहवें स्थापना दिवस समारोह को लेकर मंदिर का रंग रोगन कराया गया। साथ ही मंदिर की आकर्षक विद्युत बल्बों से सजावट की गई, जिससे मंदिर की भव्यता देखते ही बन रही है। वहीं स्थापना दिवस समारोह के तहत दूसरे दिन पच्चीस जून को मंदिर में विशेष पूजन का आयोजन किया जाएगा, जबकि छब्बीस जून को अटूट भंडारे के साथ स्थापना दिवस समारोह का समापन होगा।